ना किसी का सहारा है और ना कोई है अकेले रहना बहाता है 25 वर्ष ये अभिनेत्री को फिल्मी इंडिस्ट्री में करियर बनाने के लिए एक ट्रेस को कई मुश्किलों का सामना भी करना पड़ता है और जब ये अपने करियर में पूरी तरह सखल हो जाती है तब अपना पूरा फोकस काम में ही लगा देती है कुछ एक ट्रेस अपने करियर में इतनी व्यस्त भी हो जाती है कि वो अपने परिवार तक को भी भूल जाती है और सिर्फ अपने आपको पॉपुलर करने के बारे में सोचती रहती है ऐसे में बात की जाए अभिनेत्री चेतना पांडे के बारे में जो इन दिनों अपने रियल लाइफ को लेकर काफी ज्यादा सुर्खियों में बनी हुई है दोस्तों चेतना का जन्म टीन अगस्त 1994 को देहरदून में हुआ था और अब के समय में वो 25 वर्ष की हो भी चुकी है एक्टिंग करियर को बनाने के लिए वो अपने परिवार से दूर मुंबई में रहती है वो अपने एक्टिंग करियर में इतनी ज्यादा व्यस्त हैं कि पिछले चार साल से माबाप से भी मिल नहीं पाई है दोस्तों अपनी जिन्दगी में अकेले रहना ही इनको पसंद भी है फिलाल अभी वो किसी भी शो और फिल्म का हिस्सा तो नहीं है दर्शकों के बीच असल लोकप्रियता इन्हें बॉलिवुड फिल्म दिलवाले से मिली हुई थी जिसमें वो जेनी के किरदार में नजराई हुई थी दोस्तों अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात उन्होंने 18 साल की उम्र में टीवी सीरियल प्यार तुने क्या किया से की हुई थी सबसे अच्छी बात तो ये है कि चेतना अपने दम पर स्टार बनी हुई है मुंबई में इन्हें ना किसी का सहरा है और ना कोई है फिर भी अकेले बहुत खुश रहती है